नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल कुमार वन में ऑनलाइन क्लासेस में। और आज के इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं। और आपके सभी को पता होगा कि kvs के एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं, अब इंटरव्यू की तैयारी चल रही है। तो इंटरव्यू देने से पहले kvs एक बायोडाटा फिल करवाता है, जिसमें आपकी सभी एजुकेशन की और हॉबीज़, एड्रेस सभी उसमें डिटेल फिल की जाती है। सो ये फॉर्म आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम इसको बताने वाले हैं किस तरह से आपको kvs का जो बायो डाटा दिया जाता है उसको कैसे फिल करना है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। और वीडियो को शुरू करने से पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो के अपडेट आप लोगों को सही समय पर मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये आपका kvs का बायोडाटा इस तरह से रहता है। ये आपको केवी की साइट से मिल जाएगा, या आप कमेंट कीजिएगा तो आपको हम सेंड कर देंगे बायोडाटा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा बायोडाटा के यहाँ पे आपको पोस्ट लिखनी कि आपकी पोस्ट क्या पीआरटी है कि टीजीटी है कि पीजीटी, इन तीनों में से आपको अपनी पोस्ट फिल करनी है। फिर वो आपको अपनी पोस्ट का रोल नंबर जो दिया हुआ है वो फिल करना है। फिर आपकी जो कैटेगरी है S C, S T, O B C, जो भी आपकी कैटेगरी उसको यहाँ पर फिल करना है। जैसे एस सी है यहाँ पर अपना रोल नंबर फिल करना है, या ओ बी सी है तो यहाँ पर अपनी कैटेगरी, पोस्ट और रोल नंबर फिल करना है इन तो तीनों में ही पॉइंट्स में। फिर आपका अगला जो है पहला नंबर पॉइंट है, यहाँ पे आपको अपना नेम फिल करना है। जो आपका परमानेंट एड्रेस है उसको यहाँ पे परमानेंट एड्रेस फिल करना है, अपना नेम फिल करना है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स में वही नेम फिल करना है। और जो आपका एड्रेस है, आपने फॉर्म फिल करते समय जो एड्रेस दिया था वो भी आपको यहाँ पे फिल करना है। अपनी डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी है। अगर आपके पिताजी हैं तो आपके फादर का नाम लिखना है, अगर आपके हस्बैंड है तो हस्बैंड का नाम लिखना है। आपको मोबाइल नंबर वही लिखना है जो आपके ने फॉर्म फिल करते हुए लिखा था। और आपको अपनी ईमेल आईडी आपकी होगी तो ईमेल आईडी भी आपको वही फिल करनी है जो आपने फॉर्म में फिल की थी, या आप कोई दूसरी भी ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं जिसमें आपको वो अपडेट दे सके। तो आपको valid email ID phone number ही फिल करना है जिससे आपको अपडेट मिलती रहे kvs की तरफ से। तो ये छः पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। एक बार फिर से बता देते हैं। पहले पॉइंट में आपको अपना नेम फिल करना है, दूसरे पॉइंट में आपको अपना एड्रेस जो है परमानेंट एड्रेस है वो फिल करना है, तीसरे पॉइंट आपकी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, चौथे पॉइंट पे अपने फादर का नाम, अगर आपके हस्बैंड आप मैरिड हैं तो अपने हस्बैंड का नाम फिल कर सकते हैं, अपना एक मोबाइल नंबर जो आपका चलता हुआ हो और अपनी एक वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। और जो सेवन नंबर है पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें गलती ना कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ, academic professional qualifications beginning from two level. तो आपको यहाँ पर टेंथ की कोई भी डिटेल्स फिल नहीं करनी है, तो यहाँ पे आपको ट्वेल्थ की फिल करनी है। ट्वेल्थ की पासिंग ईयर आपको फिल करनी है, कितने मार्क्स आए थे, कितना परसेंटेज आया था आपके इंटर में, क्या क्या सब्जेक्ट थे, सब्जेक्ट के आप कुछ ही सब्जेक्ट फिल कर दीजिएगा, शॉर्ट फॉर्म में है। और ट्वेल्थ में कितने ईयर का हुआ था आपका ट्वेल्थ, यानी ड्यूरेशन, ट्वेल्थ की ड्यूरेशन लिखनी है और कौन सा यहाँ पर बोर्ड था। अगर बोर्ड आपका पूरा नहीं आता आप शॉर्ट में बोर्ड लिख सकते हैं। जब वहाँ पे आपसे इंटरव्यू पूछेगा इस बोर्ड की फुल फॉर्म बता दी तो आपको वहाँ बता देनी है। सेकंड नंबर पे आपने जो भी जो भी किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया हुआ है, कुछ भी किया हुआ है तो उसकी आपको डिटेल देनी है, वो भी पासिंग ईयर फिल करना है। कितने मार्क्स आए थे, क्या परसेंटेज था, क्या सब्जेक्ट थे। सब्जेक्ट आपको ज़्यादा नहीं भरने, यहाँ पे नहीं आएगा, जगह कॉलम छोटा है तो आप शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं। और कितने ईयर का आपका ग्रेजुएशन हुआ था और किस यूनिवर्सिटी, किस बोर्ड से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है। तीसरे, तीसरे नंबर पे आपको फिल करना है अपना बीएड हो या आपने बीटीसी किया हुआ, जो भी आपने एजुकेशन की डिग्री कंप्लीट की हुई उसको यहाँ पर फिल करना है। तीसरे नंबर पॉइंट पर है किस ईयर आपने डिग्री कंप्लीट की थी, क्या नंबर थे उस डिग्री में, बीएड या बीटीसी में, परसेंटेज क्या था, सब्जेक्ट क्या थे, कितने साल ने, कितने साल के आपका जो बीएड बीटीसी होता है उसकी ड्यूरेशन लिखनी है और किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से आपने इसको फिल ने कंप्लीट किया हुआ है। आपने अपनी डिग्री जो है आपकी Teaching डिग्री है इसको किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया उसके बारे में यहाँ पे आपको लिखना है। ये सब चीज़ें लिखने के बाद आपको आठवें नंबर पे आना है। क्या कह रहा है आठवां नंबर है, कह रहा है कि experience certificate should be duly counter signed by head of the institution office. अगर आपने कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो उसको आपको यहाँ पर लिखना। अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस तो यस कीजिएगा, उसकी सभी डिटेल्स यहाँ फिल कर दीजिएगा। अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो उसको फिल करने की ज़रूरत नहीं है। नाइन नंबर पर क्या कह रहा पॉइंट है, presents post held along with scale of pay. अगर आप किसी प्रेजेंट पोस्ट में या वर्किंग कर रहे हैं तो उसको आपको यहाँ पे उसका सीरियल नंबर लिखना पड़ेगा, क्या आपकी पोस्ट है, कब आपने इस पोस्ट को ज्वाइन किया था, कब से कब उसकी ड्यूरेशन थी और आपका उस पोस्ट पर एक्सपीरियंस कितना हो चुका है प्रेजेंट टाइम में आपको जिस पोस्ट पर है और उसका पे स्केल कितना था, ग्रेड क्या है, बैंड क्या है, सभी आपको यहाँ पर उसको फिल करना पड़ेगा। प्रेजेंट टाइम में आप जो जॉब कर रहे होंगे उसकी आपको यहाँ पर पूरी डिटेल लिखनी पड़ेगी ए टू जेड। किस सन में आपने उसको ज्वाइन किया था, कितने साल होगा उसमें जॉब करते हुए और उसका पे स्केल क्या है, गे ग्रेड पे क्या है, वो सभी आपको यहाँ पे डिटेल्स नाइन नंबर में फिल करनी पड़ेगी। और जिसके पास ये नहीं तो उसको ये आठ नंबर और नाइन नंबर कॉलम छोड़ देना है। फिर दस नंबर है, वेरी इंपॉर्टेंट है। दस नंबर कह रहा a short note your stability to post, please do not exceed in पचास फिफ्टीन वर्ड्स, यानी कि आपको फिफ्टीन वर्ड्स में अपने बारे में एक्सप्लेन करना है। तो आप जो भी इस फिफ्टीन वर्ड्स में अपने बारे में डिस्क्राइब लिखेंगे, डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग इंटरव्यूअर आपसे पूछेगा। तो ये पचास वर्ड्स में आपको लिखा होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग कि आपकी क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या क्वालिफिकेशंस हैं, आपका क्या मोटो है, क्यों आप KVS ज्वाइन करना चाहते हैं। ये सभी चीज़ें आपको इन 50 वर्ड्स में लिखना पड़ेगा और इसी के अकॉर्डिंग जो इंटरव्यूअर होगा आपसे पूछेगा। तो ये था आपका KVS का बायोडाटा किस तरह से फिल करना है, पूरी अच्छी तरह से मैंने बता दिया है। अगर आपको किसी में कन्फ्यूजन हो तो आप comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।